नमस्कार ग्यानवीड में आपका स्वागत है दोस्तों चाहे दर्द जोडों का हो या फिर हाथ पेरों का हो आजकल हम सबी इसके इलाज के लिए अंग्रेजी दवायों का सेवन करते हैं एलोपेती मेडिसिन एक बार लेने से आराम तो मिल जाता है पर ये दवायों हमारे सरीर के लिए नुकसान दायक शाबित हो सकती है इन दवायों का रेगुलर सेवन करने से हमारी किद्नी पर बुरा असर पड़ता है ऐसे में आज की इस वीडियो में हम आपको हातों और पेरों में दर्द, सूजन या फिर जलन होने पर इसके पांच आसान गरेलू उपाय बताने जा रहे हैं लेकिन उससे पहले आप हमारा ग्यान वी डिटूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिलकुल ना बुलें तो आईए अब आपको बताते हैं हात पेर में दर्द का इलाज करने के लिए आपके सरसे गरेलू उसके अपना सकते हैं पहला है वाटर थेरीपी पानी से आप इलाज कर सकते हैं आप दो बरतन ले एक में गर्म और दूसरे में ठंडा पानी भरें दो से तीन मिनट के लिए पेरों को गर्म पानी में रखें फिर इसके बाद 15 से 20 सेकेंड के लिए ठंडे पानी में रखें इस परियोग को तीन से चार बार करें इस उपाय को होट एंड कोल्ड वाटर थेरीपी के नाम से जाना जाता है ये गरेलू उपाय हाथ और पेर दर्द के उपचार करने में काफी काहरिकर है आगे बढ़ते हैं दूसरा है लॉंग का इलाज लॉंग के तेल का परियोग सरीर में जोडों के दर्द और दातों में दर्द का अचुक उपाय है इसके तेल की मालिस करने से मान स्पेशियों को आराम मिलता है और दर्द की शमिशया दूर होती है तीसरा है सेंधा नमक सेंधा नमक के परियोग से भी हम हाथ पेरों के दर्द से चुटकर आप पा सकते हैं गर्म पानी में एक बाल्टी लेकर इसमें दो से तीन चमाच सेंधा नमक मिलाकर 10-15 मिनट तक इसमें अपने पेर रखे इसे आपका धर्द जल्दी ही कम हो जाएगा चोथा है बर्फ से दर्द का इलाज इस उपाय को आइस थेरिपी कहते हैं एक प्लास्टिक के बेग में बर्फ डाल कर दर्द या सुजन वाली जगह पर इससे मसाज करें आइस बेग का इसमाल 10-15 मिनट से अधिक ना करें पांचवा और आखरी सर्सों के बीज से दर्द का उपाय सर्सों के बीज ले उन्हें पीस कर गर्म पानी में मिला ले गर्म पानी को किसी बड़े बरतन में डाले फिर अपने पेरों को इस पानी का सेख दे ऐसा करने से नसों में खून का भाव ठी हो जाता है और दर्द से हमको अराम मिलता है तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने आपको हाथो पेरों में दार्द सूल्जन या फिर जलन के खोने पर इसके पांच आसान गरे लुपाय बताएं उमिद करते हैं छोटा से वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आए तो ग्यान वीडियो प्जलन को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइब और शेर करें नमस्कार